आजादी के अमरितकान में 2047 में जब देश आजादी के 100 साल मनाएगा उठ समय दुनिया में भारत का तिरंगा जंडा विक्सित भारत का तिरंगा जंडा होना चाहिए रत्ती भर भी हमें रुकना नहीं है पीशे नियाटना है और इसके लिए सुचीता पारदर्शीता और निस्पक्षता ये पहली आप मजबूती की ज़रूरत है हमें उस मजबूती को जितना ज़्यादा खात पानी दे सकते हैं संस्ताओं के माध्यम देख सकते हैं नागरी के नाते जे सकते हैं परिवार के नाते जे सकते हैं ये हमारा सामोहिक दाईत्व होना चाहिए और इसलिए पिछले 75 साल का इतिहाद देखिए भारत के सामर्थ में कोई कमी नहीं थी अरे जो देश कभी सोना की चिडिया कहा जाता था वो देश क्यों न फिर से उस सामर्थ को लेकर के खड़ा हो सकता है मेरा अतूर्ट विश्वास है सातियो मेरे पियप परिवार जनो मेरा अखन अतूर्ष एक निष्ट विश्वास है कि 2047 में जब देश आजादी के सो साल मनाएगा मेरा देश विख्सिद भारत बन के रहेगा और ये मैं मेरे देश के सामर्थ के अधार पर कह रहा हूँ मेरे उपलब्द समसादनों के अधार पर कह रहा हूँ और सबसे ज़्यादा पीस से कम आयू वाली मेरी युवास शक्ति के भरों से कह रहा हूँ मेरी माताओं बेहनों के सामर्थ के भरों से कह रहा हूँ लेकिन उसके सामने अगर कोई रुकावट है कुछ विकृतियां पिछले 75 सान में ऐसे घर कर गई है हमारी समाज ववस्ता का ऐसा हिस्सा बन गई है कि कभी कभी तो हम आँख भी बंद कर देते हैं अब आँख बंद करने का सबय नहीं है अगर सपनों को सिद्ध करना है संकल्प को पार करना है तो हमें यह आँख में छोली बंद करके आँख में आँख मिलां करके तीन बुराईयों से लड़ना बहुत समय की मांग है हमारे देश की सारी समचाओं की जड़ में प्रस्टाचार ने दिमक की तरह देश की सारी व्यवस्ताओं को देश के समर्द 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 को पूरी तरह नोच लिए प्रस्टाचार से मुक्ती प्रस्टाचार के खिलाब जंग हर जी काई में हर खेत्र बै और मैं देश वासियों मेरे प्रिये परिवार जनों यह मोदी के जीवन का कमिटमेंट है यह मेरे अम्धियत प्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई लड़ता रखूंगा दूसरा हमारे देश को नोच लिया है परिवार बाद ने इस परिवार बाद ने देश को जिस प्रकार जे जकड के रखा है उसने देश के लोगों का हक चिना है और तीसरी बुराई तुष्ट्री करन की है यह तुष्ट्री करने भी देश के मुल्फु चिंतन को देश के सर्वज्समास भैशर हमारे राष्ठे चरित्र को दाग लगा दिये तेस नेस कर दिया है इन लोगों और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों इसलिए मेरे प्यारे परिवार जनों हमें इन तीन गुराईयों के खिलाफ पूरे सामर्थक एसार लड़ना है प्रस्ताचार परिवारबाद तुस्त्री करण ये चुनोतिया हमारे ये ऐसी चीजे पनपी है जो हमारे देश के लोगों का जो आकांखाए उसका दमन करती है हमारे देश के कुछ लोगों के पाद जो छोटा बोटा सामर्त है उसका शोशन करती है यह ऐसी चीज़े हैं जो हमारे लोगों की आशा आकांख्षाओं को सवाल या निसान में गार देती है हमारे गरीब हो हमारे दलीत हो हमारे पिछड़े हो हमारे पसमांदा हो हमारे आदिवासी भाई बहन हो हमारी माताए बहने हो हमने सबने उनके हकों के लिए इन तीन बुराईयों से मुक्ति पानी है हमें प्रस्टाचार के खिलाब एक नफरत का वाहूल बनाना है जैसे गंदगी हमें नफरत परदा करते हैं मन में गंदगी पसंद नहीं है ये सारवजनिक जीवन की इससे बड़ी कोई गंदगी नहीं हो सकती और इतने हमारे स्वचता अभियान को एक नया मोड ये भी देना है कि हमें प्रस्टाचार से मुक्ति पानी है सरकार टेक्नोलोजी से प्रस्टाचार की मुक्ति के लिए बहुत प्रयास कर रही है आपको जानकर कहरानी होगी इस देश में पिछले नौ साल में एक काम मैंने ऐसे किया आखरा सुने को दो लोगे का मुदी ऐसा करता है जैसे दस करोड लोग करीब करीब जो गलत फाइदा उठाती वो मैंने रोक दिया आप मेंसे कोई कहेगा आपने लोगों सन्याय कर दिया जी नहीं ये दस करोड वो लोग थे जिनका जन्म ही नहीं हुआ था और उनके नाम पर उनके वीड़ो हो जाते थे वो वृद्ध हो जाते थे वो दिव्यांग हो जाते थे फाइदे लिये जाते थे दस करोडे से बेनामी जो चीजे चलती थी उसको रोकने का पवित्र काम प्रस्टाचारियों की संपत्ति जो हमने जब्त किये नहीं वो पहले की तुल्ला में 20 गुना जादा की है मेरे प्यारे परिवार जनों यह आपकी कमाई का पैसा लोग ले करके भागे थे 20 गुना जादा संपत्ति को जब्त करनेगा और इसने लोगों की मेरे प्रस्टी नाराजगी होना बहुत स्वाबाविक है लेकिन मुझे प्रस्टाचार के खिलाप की लड़ाई को आगे बढ़ाना है हमारे सरकारी व्यवस्था ने पहले केमेरा के सामने तो कुछ हो जाता था लेकिन बाद में चीज़े अटक जाती थी हमने पहले की तुलना में कई गुना जादा अदालत में चारशिट की है और अब जमानते भी नहीं मिलती है वैसी पक्की व्यवस्था को लेकर करके हम आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि हम इमानदारी से ब्रस्टाचार के खिलाप रड़ रहे हैं आज परिवारवात और तुष्टिकरन इसने देश का बहुत बड़ा दुर्भागी किया है अब लोक्तंत्र में यह कैसे हो सकता है कि पॉलिटिकल पार्टी और मैं विशेद बल दे रहा हूं पॉलिटिकल पार्टी आज मेरे देश के लोक्तंत्र में एक ऐसी विकृति परिवारवादी पार्टी आँ और उनका तो मंत्र क्या है पार्टी आप से फैमिली बाइद फैमिली एंड फॉर्ड फैमिली इनका तो जीवन मंत्र यही है कि उनकी पॉलिटिकल पार्टी उनका राजनितिक दल परिवार का परिवार के द्वारा और परिवार के लिए परिवारवाद और भाई भतिजावाद प्रतिभाओं के दुश्मन होते हैं योग्यता को नकारते हैं सामर्थ को स्फिकार नहीं करते हैं और इसलिए परिवारवाद इस देश के लोगतंत्र की मजबूति के लिए उसकी मुक्ति जरूरी है सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए हर किसी को हक मिले इसलिए और सामाजिक न्याय के लिए भी ये बहुत अरुआ उसी प्रकारते तुष्टी करन तुष्टी करन ने सामाजिक न्याय का सबसे बड़ा नुक्षान किया अगर सामाजिक न्याय को तबाग किसे ने किया है तो ये तुष्टी करन की सोच तुष्टी करन की राजनिती तुष्टी करन का सरकारी योजनाओं का तरीका इसने सामाजिक न्याय को मोत के घाट उतार दिया है और इसलिए हमें तुष्टी करान प्रस्टाचार ये विकास का सबसे बड़ा दुश्मन है अगर देश विकास चाहता है देश 2047 विक्सित भारत का सपना का साकार करना चाहता है तो हमारे लिए आवश्चक है कि हम किसी भी हालत में देश में प्रस्टाचार को सहन नहीं करें प्रस्टाचार को सहन आवश्चक है